Subscribe कीजिए af study class चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, आज हम कक्षा आठ की प्रश्नावली नंबर 5.1 को बढ़ेंगे। तो 5.1 जो प्रश्नावली है उसमें टोटल हमें पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। तो इस video में आपको ये क्वेश्चन है वो बताऊंगा। और जो प्रश्नावली पांच है यानी कि अध्याय पांच है उसका नाम है आंकड़ों का प्रबंधन। तो ये इस प्रश्नावली का नाम है। देखिए इसमें एक आयत चित्र और है। तो आयत चित्र क्या है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। इससे ऊपर एक बनाया गया है। तो ये जो यहाँ पर देखिए ग्राफ बन रहा है ये आयत चित्र का ग्राफ है, यानी कि इसमें जो चित्र बने हुए हैं वो आयत के जैसे हैं। तो ये आयत चित्र का ग्राफ हो गया। तो ये भी हमें बनाना इसमें पड़ेगा। तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो एक है उसमें इसने लिखा है कि निम्नलिखित में से किन आंकड़ों को दर्शाने के लिए आप एक आयत चित्र का प्रयोग करेंगे, यानी कि हम ऐसे कौन सी संख्याएं या आंकड़े हैं जिनको हम दर्शाने के लिए आयत चित्र है वो बनाते हैं। तो देखिए आयत चित्र तब ही बन सकता है जब वर्ग अंतराल हमारे पास में हो, यानी कि हम उन आंकड़ों का वर्ग अंतराल बना सकें। तो वर्ग अंतराल होगा तो हम आयत चित्र बना सकेंगे, अगर वर्ग अंतराल नहीं है उनमें तो हम उसका आयत चित्र नहीं बना सकते। तो इसके हमें आंसर देने हैं, यानी कि जो पहला क्वेश्चन है उसके अंदर चार क्वेश्चन दिए गए हैं। चारों में से हमें यह बताना है कि कौन से के अंदर हम आयत चित्र बना सकते हैं और कौन से क्वेश्चन में आयत चित्र नहीं बना सकते। तो कौन सा इसमें लिखा है कि आयत चित्र का प्रयोग करेंगे दर्शाने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर एक है इसका, इसमें लिखा है कि एक डाकिए के थैले में विभिन्न क्षेत्रों के पत्रों की संख्या। तो एक डाकिया है उसके थैले में जो पत्र हैं उनकी संख्या, अब हमें यह भी नहीं पता क्या कितनी संख्या है, तो उसको हम क्या है उस यहां पर इस क्वेश्चन में वर्ग अंतराल नहीं बना सकते। अगर वर्ग अंतराल नहीं बना सकते तो उसको हम एक आयत चित्र के रूप में भी नहीं दर्शा सकते। तो क्वेश्चन नंबर एक में हम आयत चित्र का प्रयोग नहीं कर सकते। चलिए उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन, किसी खेलकूद प्रतियोगिता में प्रत्याशियों की ऊंचाई। तो देखिए इसमें हम आयत चित्र का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इनमें हम जो अलग अलग इसमें वर्ग अंतराल भी बना सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन में, और इसमें आयत चित्र है वो भी बना सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो बी है इसके अंदर आयत चित्र हम बना सकते हैं।
यहाँ पर सी दिया गया है क्वेश्चन नंबर सी, इसमें दिया गया पांच कंपनियों द्वारा निर्मित कैसेटों की संख्या, इसको हम आयत चित्र से नहीं दर्शा सकते। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर जो डी है इसमें, उसमें लिखा है किसी स्टेशन पर प्रातः सात बजे से साय सात बजे तक रेलगाड़ियों से जाने वाले यात्रियों की संख्या प्रत्येक के लिए कारण भी दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर जो डी है इसको हम आयत चित्र इसमें बना सकते हैं, यानी एक वर्ग अंतराल के रूप में इसको लिख के और एक आयत चित्र बना सकते हैं। अब इसमें लिखा है कि कारण भी दीजिए, कारण यही है कि हम उन्हीं में आयत चित्र बना सकते हैं जिनमें वर्ग अंतराल हो। अब जब वर्ग अंतराल नहीं है तो उसमें हम आयत चित्र का प्रयोग नहीं कर सकते। तो ये हो गया इसका क्वेश्चन नंबर एक, सिंपल ही है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर दो में देखिए, इसमें लिखा है किसी विभागीय स्टोर पर खरीदारी करने आए व्यक्तियों को इस प्रकार अंकित किया जाए कि पुरुष है उसको एम से लिख दिया, महिला डब्ल्यू से लिख दिया, वुमेन होती है महिला, मैन मानी आदमी, वुमेन मानी महिला औरत, लड़का को बॉय से लिख दिया बी फॉर बॉय, और लड़की को गर्ल हो गया। तो इस तरह से यानी कि आदमी और महिला, लड़का और लड़की, ये सभी एक स्टोर है उस पर खरीदारी करने के लिए आए, तो उनकी संख्या हमें आगे दी गई है। संख्या क्या है? ये संख्या है को दर्शाती है प्रातःकाल पहले घंटे में आए। तो ये हमें इनकी संख्या दी गई कि आदमी कितने पुरुष आए, तो पुरुषों की संख्या जो एम लिखा हुआ उसका मतलब पुरुष है, कितने पुरुष आए, एम यहां पर भी है, यहां पर भी है। तो इस तरह से जितने भी एम है हम उनकी काउंटिंग करेंगे, उनको जोड़ लेंगे। तो जोड़ने के बाद में हमें पता चल जाएगा कि पुरुष कितने आए। इसी तरह से डब्लू लिखा हुआ उसका मतलब है महिला, तो कितनी महिलाएं सभी डब्लू है उनको हम जोड़ लेंगे तो हमें यह पता चल जाएंगे महिलाओं की संख्या। इसी तरह से बी है तो बॉय की संख्या पता चली जाएगी, और जी का मतलब गर्ल, तो कितनी लड़की है उनकी, कितनी लड़कियां हैं वो स्टोर पर खरीदारी करने आई हैं तो उनकी संख्या हमें पता चल जाएगी, यानी कि कितने इसमें जी लिखे हुए हैं उन सभी को हम जोड़ लेंगे। उसके बाद में लिखा मिलान चिन्हों का प्रयोग करते हुए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाइए, इसे प्रदर्शित करने के लिए एक दंड आलेख खींचिए। तो हमें एक आलेख भी बनाना है और बारंबारता बंटन सारणी भी बनानी है। तो चलिए हम इसमें एक बंटन सारणी बनाते हैं पहले। तो देखिए हमने यहाँ पर एक सारणी बनाई, सारणी बारंबारता बंटन वाली सारणी। उसमें एक तरफ लिख दिया हमने खरीदने वालों की संख्या, यानी खरीदने कौन कौन आया, पुरुष, महिला, लड़का और लड़की, चार ही लोग हैं। मिलान चिन्ह हम बीच में लिखेंगे और बारंबारता यानी पुरुष है वो कितने आए वो यहां पर लिख देंगे, महिला कितनी है वो यहां पर लिखेंगे, लड़का है वो कितने आए यहां पर लिख देंगे, और कितनी लड़कियां आई वो यहां पर लिख देंगे। तो जितने भी एम लिखे हुए हैं उन सभी को जोड़ेंगे, कितने एम है उसकी संख्या यहां पर लिख देंगे। इसी तरह से महिला में करेंगे, इसी तरह से लड़के में करेंगे, इसी तरह से लड़की में करेंगे। तो मैं सभी की संख्या है वो यहां पर लिख देता हूं।
तो मैंने यहाँ पर सभी जो संख्याएं हैं वो मैंने यहाँ पर लिख दी, यानी पुरुष है वो पंद्रह आए हैं खरीद के खरीदने के लिए, अट्ठाईस महिलाएं थी जो खरीदारी करने आई, पांच लड़के आए और बारह है वो लड़कियां आई। तो इस तरह से सभी की मैंने संख्या लिख दी। अब बीच में मिलान चिन्ह है लिखना है। मिलान चिन्ह कैसे लिखते हैं, देखिए पुरुष कितने आए पंद्रह, तो पंद्रह को हम कैसे लिखेंगे, पंद्रह को देखिए ये हो गया एक दो तीन चार, हमें पंद्रह लिखने, चार हम सीधी खड़ी लाइनें बनाएंगे। सीधी खड़ी लाइनों में जब पांचवी पांच लिखना होता है तो पांच को हम इस तरह से तिरछी लाइन लिखते हैं, तो इसका मतलब होगा पांच। देखिए एक लाइन चार लाइन तो सीधी खड़ी है, एक लाइन तिरछी है, तो पांच हो गए। पांच को लिखना हो तो इस तरह से लिखेंगे मिलान चिन्हों में। और हमें ये देखिए पांच हो गए, पंद्रह लिखने, फिर से पांच ऐसा ही बना देंगे, एक दो तीन चार और फिर से ये पांच, फिर से बनाएंगे एक दो तीन चार और पांच, तो पांच दस और पंद्रह, पंद्रह हो गए। अट्ठाईस बनाना है, कैसे बनाए, पांच पांच का ही बनाएंगे। अट्ठाईस के लिए एक दो तीन चार, ये हो गया पांच, फिर एक दो तीन चार, फिर हो गया पांच, दस हो गए, एक दो तीन चार, फिर पांच हो गया, एक दो तीन चार, फिर पांच हो गया, तो अभी तक बीस हो गए। अट्ठाईस बनाने हैं तो एक दो तीन चार पांच, पच्चीस हो गए। पच्चीस के बाद में छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, तीन लाइन और खड़ी लिख देंगे, तो तीन और खड़ी है लाइन रख देंगे तो अट्ठाईस हो गए। देखिए पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस हो गए। अब पांच को कैसे लिखना है आपको पता है, एक दो तीन चार और इस तरह से पांच हो जाएगा। बारह को हम लिखेंगे तो एक दो तीन चार, पांच पे तिरछी लाइन आ जाएगी, फिर आएगा छह सात आठ नौ, फिर पांच पे, तो पांच और पांच दस हो गए। बारह को कैसे लिखना है, फिर ग्यारह और बारह, दो खड़ी डंडियां, तो दो खड़ी लाइनें रख देंगे तो बारह हो जाएंगे। तो इस तरह से ये तो है बारंबारता बंटन सारणी। अब इसका हमें एक दंड आरेख बनाना है, तो उसका ग्राफ बनाएंगे एक आयत चित्र वाला, तो उसको देखिए कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम एक इस तरह से, इसमें ग्राफ की जरूरत पड़ती है, लेकिन मैं आपको इसी पे बता दूंगा कि वो आपको बनाना कैसे है। इस तरह से हम एक ग्राफ के जैसा बना लेंगे। अब इसमें ये देखनी है कि बड़ी से बड़ी संख्या क्या है, अट्ठाईस है, यानी कि हमें ऊपर अट्ठाईस तक लिखना है। तो अट्ठाईस तक एक दो तीन चार कर कैसे लिखेंगे तो संख्या काफी बड़ी हो जाएगी, तो हम पांच का अंतर लेके चलेंगे। तो देखिए यहां पर हम लिख देते हैं पांच, फिर आगे यहां पर लिख देते हैं दस, फिर आगे लिख देंगे यहां पर पंद्रह, फिर लिख देंगे यहां पर बीस, फिर आगे लिख देंगे पच्चीस, फिर आगे लिख देंगे तीस। तीस तक लिख लेंगे क्योंकि यहां पर लास्ट अट्ठाईस से अट्ठाईस है बड़ी संख्या। और नीचे देखिए पुरुष, महिला, लड़का और लड़की ये है, तो पुरुष का एम लिख देंगे। तो देखिए इधर से थोड़ा गैप छोड़ देंगे, ये गैप ले लेंगे इतना, इस गैप के अंदर हम लिख देंगे एम, एम का मतलब हो गया मेल यानी पुरुष। फिर थोड़ा गैप छोड़ेंगे, फिर ये गैप ले लेंगे इतना, इस गैप के अंदर क्योंकि हमें आयत चित्र बनाने, इस गैप के अंदर हम महिला ले लेंगे जिसको हम डब्ल्यू से लिख देंगे।
ये लिख दिया डब्ल्यू। फिर थोड़ा गैप छोड़ देंगे और यहाँ से इतना गैप लेंगे, इतना। इसमें हम बी लिख देंगे, बी का मतलब बॉय, फिर गर्ल, तो ये थोड़ा गैप छोड़ देंगे इसमें और इतना यहाँ पर उसको लिख देंगे जी से। अब आयत चित्र बनाना है, तो आयत चित्र के लिए पुरुष कितने हैं, मेल, पुरुष में पंद्रह, तो पंद्रह कहां पर मिलेगा, ये बीस और पंद्रह, ये पंद्रह हो गया, तो इसके सामने मिलेगा, तो हम इसके सामने ही लगाएंगे, इसका चिन्ह है वो इसके सामने, तो यहां से हम इस लाइन को पंद्रह तक ही बढ़ाना है, तो ये इस तरह से ये हो गया, और यहां से भी हमें इतना ही इसको बढ़ाना है, तो हम इसको सीधा बना लेंगे यहां से और एक आयत चित्र बना देंगे इस तरह से, ये एक आयत चित्र बन गया। तो पुरुष कितने हैं, वो पंद्रह थे, तो पंद्रह के सामने ये एक हमने आयत चित्र बना दिया। फिर है वुमेन, डब्लू, डब्लू वुमेन है अट्ठाईस, अट्ठाईस के लिए हम तीस से थोड़ा सा कम रख देंगे, यानी कि यहां तक लगभग यहां पर रख देंगे। तो चलिए यहां से हम इसकी लाइन बनाएंगे, तो देखिए थोड़ा सा कम रख देंगे तीस से, इतना ही रख देंगे, एकदम तीस के पास में नहीं ले जाना, तीस से थोड़ा नीचे अट्ठाईस ही होगा। और फिर यहां से इसके बराबर लाइन दूसरी बना देंगे इस तरह से। तो ये दूसरा आयत चित्र बन गया महिला का। फिर लड़, लड़का जो है वो है पांच, तो पांच के सामने पांच, यहां पर छोटा सा ही है, तो पांच पर हम ऐसे ही बना देते हैं, इतना बड़ा ही बनेगा आयत चित्र। और फिर है लड़की जो कि बारह है, तो दस से थोड़ा सा ऊपर चले जाएंगे, ग्यारह बारह यहां पर चले जाएंगे। तो इसके सामने चलिए मैं अगर इसका चिन्ह भी लगाता हूं तो मैं यहां पर लगा देता हूं। तो हम इसको चित्र में बना देंगे, ऐसा बना देंगे, फिर इसके सामने ये कर देंगे और इस तरह से। तो ये एक आयत चित्र हो गया। तो देखिए ये दंड आरेख हो गया। तो हमने ये बना दिया है। इसमें थोड़ी सी आप डिजाइन करना चाहो तो कर सकते हो, यहाँ पर एम लिख सकते हो, इसके अंदर लिख सकते हो, या इसको डिजाइन कैसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। ऐसा छोड़ो तो ऐसा कर सकते हो, बाकी आप जैसा भी करो। तो इस तरह से आपको एक इसमें बारंबारता बंटन सारणी बनानी है और साथ में जो आयत चित्र वाला है दंड आरेख वो भी आपको बनाना है। तो ये हो गया इसका क्वेश्चन नंबर दो। इसके बाद में चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर इसका थ्री। अब देखिए हम क्वेश्चन नंबर थ्री को सरल करेंगे। ये है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें लिखा है कि किसी फैक्ट्री के तीस श्रमिकों, जो फैक्ट्री में तीस श्रमिक है, उनके साप्ताहिक मजदूरी रुपए में निम्नलिखित है, यानी उनकी मजदूरी है वो यहाँ पर लिखी गई है, तीस मज, तीस श्रमिक है। हमें आगे क्या करना है, मिलान चिन्हों का प्रयोग करते हुए अंतरालों 800, 810, 810 से 820 इत्यादि वाली एक बारंबारता सारणी बनाइए। तो हमें एक सारणी बनानी है सिर्फ बारंबारता वाली, लेकिन उसी सारणी को अंतराल में बनाना है। यहाँ पर लिखा हुआ है अंतराल में, तो चलिए हम बना लेते हैं अंतराल के अंदर एक सारणी।
तो हमें अंतराल वाली सारणी इसमें बनानी थी। तो देखिए हमें 30 श्रमिक है उनकी मजदूरी दी गई है और वर्ग अंतराल वाली जो अंतराल वाली जो बारंबारता बंटन सारणी है वो हमें बनानी है। तो मैंने अंतराल लिख लिया, एक तरफ सारणी में अंतराल लिखा क्योंकि अंतराल वाली सारणी बनानी है, बीच में मिलान चिन्ह आएगा क्योंकि बारंबारता बंटन सारणी में मिलान चिन्ह होता है, और एक तरफ बारंबारता यानी उनकी संख्या कितनी है। तो सबसे पहले हम 800 से स्टार्ट करेंगे क्योंकि किताब में दिया गया है 800 से 810 और 810 से 820। अब ये किताब में तो 820 तक ही दिया गया, लेकिन हमें कहां तक बनानी है, 900 तक। क्यों बनाएंगे? क्योंकि हम ये देखेंगे कि जो भी हमें मजदूरी दी गई है उनमें बड़ी से बड़ी संख्या कितनी है। तो बड़ी से बड़ी लास्ट जो संख्या है वो 900 के करीब ही है, तो वो उसमें है 898 है, तो मैंने यहाँ पर 900 तक बना लिया। चलिए अब हम ये देखेंगे कि 800 से 810 तक की जो संख्याएं हैं वो कितनी है वो यहाँ पर लिखेंगे। लेकिन एक चीज ध्यान रखनी है, 810 अगर है तो वो इसमें नहीं लिखनी, यानी कि इस कॉलम के अंदर जो बारंबारता होगी 800 से 809 तक ही लेना है, 800 से 809 तक, यानी कि जो इस साइड की संख्या उससे एक कम, तो ये 810 है तो हम आठ, 809 तक की जो संख्या है वो ही यहाँ पर लिखेंगे। तो चलिए हम संख्या देख लेते हैं कि 800 से 809 तक की कितनी संख्या वो यहाँ पर लिख देंगे। 810 से 820 तक, 20 यानी एक कम ही रहेगा 19 तक, तो 810 से 819 तक वो संख्या यहाँ पर लिखेंगे। इस तरह से हम सभी संख्याएं लिख देते हैं इसके अंदर। तो मैंने यहाँ पर सभी संख्याएं लिख दी है कि 800 से 809 तक कितनी संख्याएं, तीन संख्याएं। 810 से 819 तक दो संख्याएं हैं। 820 से 829 तक एक ही संख्या है, तो वो बीच यानी कि बीच बीच की जो संख्या है वो यहाँ पर कितनी आ रही है वो हम लिख देंगे, क्योंकि हमें 30 वो मजदूरी जो 30 श्रमिकों की मजदूरी है वो दी गई है। चलिए अब हम बीच में मिलान चिन्ह लिखते हैं, तो ये कितना है, 3 है, तो हम यहाँ पर 1 2 3 लिख देंगे। 2 है तो हम 1 और 2 लिख देंगे, 1 है तो 1 लिख देंगे, और यहाँ पर 9 है तो 1 2 3 4, 5 नंबर में ऐसा होगा, 6 7 8 9, 4 जो डंडिया खड़ी, 4 का मतलब होता है 4 सीधी लाइनें, और जब 5 आ जाता है तो हम एक तिरछी लाइन लगा देते हैं। फिर यहाँ पर 5 है तो हम लिखेंगे 1 2 3 4 और ये 5, 1 का हम 1 ही लिखेंगे, 3 का 1 2 3, 1 का 1 लिखेंगे, फिर 1 है तो 1 ही लिखेंगे, 4 का 1 2 3 और 4। इस तरह से हम एक सारणी है वो बना देंगे। इसका नाम है बारंबारता बंटन सारणी। अब इसका योग कर लेते हैं, तो यहां पर देखिए 3 और 2 5 और ये हो गया एक 6, 6 और 10 सॉरी 9 15 हो गए, 15 5 20 हो गए, 21 और 3 24 हो गए, 24 और ये 6 हो गए, तो टोटल योग हो गया इसका 30।
योग हो जाएगा इसका थर्टी हो जाएगा। यानी तीस जो हमें श्रमिक दिए गए हैं, उनके जो हमें मजदूरी दी गई है वो कुछ इस तरह से है, तो हमने इसकी सारणी बना दी। तो ये इसका क्वेश्चन नंबर थ्री में इतना ही आपको करना है। चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर इसका फोर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो इसका तीन तो हमने सरल कर लिया, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में दिया गया प्रश्न तीन में दिए आंकड़ों से प्राप्त सारणी। जो प्रश्न तीन में हमने सारणी बनाई है बारंबारता बंटन सारणी, उसमें दिए गए आंकड़ों से प्राप्त सारणी के लिए एक आयत चित्र बनाइए। अब हम एक आयत चित्र भी बनाएंगे और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर भी हमें लिखने हैं। तो चलिए हम पहले एक आयत चित्र बना लेते हैं। तो अब देखिए हम एक इसके जो आयत चित्र है वो बनाएंगे। तो एक साइड में हमारे पास में अंतराल दिया गया है, तो नीचे हमने वो अंतराल लिख दिया, तो यहां पर लिख देंगे अंतराल। और एक साइड में श्रमिकों की संख्या, तो श्रमिकों की संख्या देखिए ये है श्रमिकों की संख्या कि इसके बीच में जो श्रमिक है वो तीन है, इनके बीच में जो है वो दो है। तो इस तरह से तो बड़ी से बड़ी संख्या देख लेंगे नौ है, तो हम एक से नौ तक लिख देंगे। तो एक ये हो गया दो, यहां पर तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ये हो जाएगा यहां पर लास्ट नौ, तो नौ तक लिख देंगे। तो यहां पर एक लिखेंगे, फिर यहां पर दो लिख देंगे, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ और लास्ट हो जाएगा नौ, तो ये लिख देंगे। रेड पेन से लिख रहा हूं मैं, थोड़ा अच्छा लगता है इसलिए। ये अब हम एक आयत चित्र बना देते हैं। वैसे ये क्वेश्चन नंबर फोर है, तो यहाँ पर लिख देता हूं मैं क्वेश्चन नंबर चार का आंसर है ये। क्वेश्चन नंबर तीन में तो हमें एक सारणी बनानी थी, क्वेश्चन नंबर चार में क्वेश्चन नंबर तीन में जो सारणी आई थी उससे हम एक आयत चित्र बनाएंगे और उनका जवाब देंगे। तो क्वेश्चन नंबर चार में ये हमें कहा गया था। तो चलिए हम देखते हैं। हमने वर्ग अंतराल नीचे लिखा है, ऊपर श्रमिकों की संख्या लिखी है। आठ सौ, आठ सौ दस से कितने हैं तीन, बारंबारता कितनी है इसकी तीन, तो हम तीन तक, आठ सौ से आठ सौ दस, इनके बीच में कितना है तीन, तो हम तीन तक इसको एक आयत चित्र बनाएंगे। तो देखिए यहां से ये तीन के सामने हो गया और इस तरह से, इस तरह से हम एक आयत चित्र बना देंगे। ये बन गया। नेक्स्ट क्या है, आठ सौ दस से आठ सौ बीस, दो, तो हम दो तक ही चलेंगे। तो ये हो गया यहां पर दो, तो आठ सौ दस से आठ सौ बीस, तो दो वाला यहां पर एक पॉइंट लगा लेते हैं, तो ये इस तरह से बनेगा। चलिए उसके बाद में, उसके बाद में है आठ सौ बीस से आठ सौ तीस, इसके बारंबारता एक है, तो एक के सामने हम पॉइंट लगा लेते हैं यहां पर, तो ये इस तरह से बनेगा आयत चित्र। फिर आता है आठ सौ तीस वाला हमने कर दिया, आठ सौ तीस से आठ सौ चालीस, आठ सौ तीस से आठ सौ चालीस, इसके बीच में है नौ, तो हम नौ तक जाएंगे, आठ सौ तीस से नौ पर, तो यहां पर नौ के सामने कुछ यहां पर आएगा, तो इस तरह से आयत चित्र यहां पर बनेगा इसका।
तो इसका हम एक आयत चित्र यहाँ पर बना देंगे नौ के सामने, क्योंकि ये बड़ी बारंबारता है। फिर है 840 से 850, इसके बारंबारता पाँच है, तो 840 से 850 इसके बारंबारता है पाँच, तो पाँच के सामने एक छोटा सा चिन्ह लगा लेते हैं पहले यहाँ पर, तो यहाँ पर इसके सामने ऐसा हो जाएगा, ये इसका आयत चित्र बन जाएगा। अब हमारे पास में 850 से 860, तो 50 से 60 के बीच में एक ही है, तो इसके सामने हम ऐसे बना देते हैं, ये हो गया। चलिए फिर 60 से 70, 60 से 70 इसमें तीन है, तो 60 से 70 वाले में तीन है, तो तीन के सामने कुछ यहां पर इसका पॉइंट आए, इसके सामने ही आएगा, तो यहां पर हम बना लेते हैं, तो ये इसका आयत चित्र बन गया। उसके बाद में 70 से 80, 70 से 80 है, उसका एक ही है, तो एक के बराबर ही इसके बराबर ही बन जाएगा, ये बन गया। फिर 80 से 90, 80 से 90 वाले में भी एक ही है, तो इसी के बराबर बना देंगे। फिर 90 से 900, 90 से 904 है, तो 4 आएगा यहां पर, यानी कि इस पॉइंट पे लगाएंगे तो लगभग यहां पर लग, यहां पर आ जाएगा। तो इस, इसका आप इस साइड में ध्यान रखिए, सामने एकदम सीधे होना, सामने आना चाहिए। तो ये इसका एक आयत चित्र बन गया। तो इस तरह से आपको सभी के आयत चित्र आपको बनाने हैं। क्वेश्चन में यही दिया गया है कि क्वेश्चन नंबर थ्री में जो सारणी आई थी उससे क्वेश्चन नंबर चार में एक आयत चित्र बनाई, तो हमने बना दिया। अब हमें इसके आंसर है वो लिखने हैं। तो आंसर देखिए, इसके क्वेश्चन नंबर पढ़ लेते हैं हम। इसमें दिया गया है किस समूह में श्रमिकों की संख्या सबसे अधिक है, सबसे अधिक श्रमिक है उनकी संख्या कौन से समूह में है। तो हम लिख देंगे कि सबसे ज्यादा यहां पर नौ है और वो कौन से में, 830 से 840। तो पहले का आंसर हो गया 830 से 840। इस समूह के अंदर श्रमिकों की जो संख्या है वो सबसे ज्यादा है नौ, वो है कितनी है, नौ है, वो हो गया इसका आंसर। सेकंड क्वेश्चन जो है मैं यहां पर लिख रहा हूं आंसर, आप नीचे लिख दीजिए कैसे भी। सेकंड क्वेश्चन में दिया गया कितने श्रमिक 850 या उससे अधिक अर्जित करते हैं, कितने जो श्रमिक हैं या तो 850 या उससे ज्यादा। तो चलिए यहां पर देख लेते हैं कितने ऐसे श्रमिक हैं। तो हम यहां से स्टार्ट करेंगे 800 या तो 850 या 850 से ज्यादा, तो हम इस टेबल से स्टार्ट करेंगे। इस टेबल के सामने यहां पर एक और तीन चार, ये देखिए नीचे वाले 850 से ज्यादा, सभी 850 से ज्यादा ही है, तो इनके सभी की जो बारंबारता है उनको प्लस कर लेंगे। तो देखिए यहां से स्टार्ट करेंगे एक और तीन चार, चार पांच और ये हो गया छह और चार दस, तो इसका आंसर होगा दस हो जाएगा।
यानी ऐसे जो श्रमिक है जो 850 या 850 से ज्यादा रुपए अर्जित करते हैं वो है 10 है। चलिए तीन नंबर जो क्वेश्चन इसमें लिखा है कि कितने श्रमिक ऐसे जो 850 से कम अर्जित करते हैं। 850 से कम होना चाहिए, या, यानी कि 850 नहीं होना चाहिए, उससे कम। तो 850 से हम कम पे चले जाएंगे। तो देखिए यहां पर आता है, यहां पर 840 से 850, ये 50 का हम उनचास ही लिखते हैं, आपको पता है, तो इससे ऊपर ऊपर चले जाएंगे। तो ये हो गया 5 और 9, ये 14, 15 और 2 17 और 3 20, यानी क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर हो गया वो 20। ऐसे है जो 850 से कम अर्जित करते हैं। तो ये तीन इसके आंसर हो गए। तो यह था इसका क्वेश्चन नंबर चार, मैंने आपको बता दिया है। चलिए इसके बाद में लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इसका पांच। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है वो मैं इसी में आपको बता देता हूं, हमें सिर्फ आंसर ही लिखने। इसमें लिखा है कि अवकाश के दिनों में एक विशिष्ट कक्षा के विद्यार्थियों द्वारा प्रतिदिन टीवी यानी टेलीविजन देखने का समय घंटों में दिए हुए आलेख में दर्शाया गया है। यानी कि अवकाश के दिन थे, उस दिनों में जो विद्यार्थी ने टीवी देखी है उनके जो कितने कितने घंटे देखी है, तो वो इसमें हमें बताया गया है ग्राफ के अंदर। जो ये ग्राफ है, आलेख है, इसमें बताया गया है। अब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने, ये जो प्रश्न है इनके उत्तर बताने हैं। इसमें लिखा है अधिकतम विद्यार्थियों ने कितने घंटों तक टीवी देखा। अधिकतम विद्यार्थियों ने कितने घंटों तक टीवी देखा, तो देखिए वो है बत्तीस। बत्तीस ऐसे विद्यार्थी है जिन्होंने, ये सबसे बड़ी बारंबारता इसमें ये है जिसमें विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, बत्तीस है। इसमें विद्यार्थी, इसमें लिखा अधिकतम विद्यार्थियों ने, ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थियों ने कितने घंटे टीवी देखा, तो ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी कौन से हैं, ये है बत्तीस। और इस, इन्होंने टीवी कितना देखा, देखिए इनके अंतराल कितना है बीच का, चार से पांच, यानी चार से पांच घंटे, चार से पांच घंटे अधिकतम विद्यार्थियों ने चार से पांच घंटे टीवी देखा। तो पहले का आंसर ये हो जाएगा। दूसरे का, चार घंटों से कम समय तक कितने विद्यार्थियों ने टीवी देखा, चार घंटों से कम समय तक, तो चार घंटे तो ये यहां पर है, और चार घंटे से हम पहले यहां पर देखिए एक घंटा दो तीन चार, चार यहां पर है, तो चार से हम पीछे चले जाएंगे, चार से हम पीछे चले जाएंगे। तो यहां पर चार वाली लाइन ये जाती है, यहां पर ये चार वाली लाइन है, तो इससे पीछे वाले कितने आगे, बाईस विद्यार्थी ये है जो चार घंटों से कम टीवी देख रहे हैं। तो बाईस और आठ ये हो गए हमारे पास में तीस, तीस और ये चार विद्यार्थी हो गए चौंतीस, यानी चौंतीस विद्यार्थी ऐसे हैं जो चार घंटों से कम टीवी देखते हैं। तो वो हम उनकी संख्या लिख देंगे, चौंतीस विद्यार्थी ऐसे हैं जो चार घंटों से कम समय तक टीवी देखते हैं। ये इसका आंसर हो गया। थ्री नंबर क्वेश्चन, कितने विद्यार्थियों ने टीवी देखने में पांच घंटे से अधिक का समय व्यतीत किया।
पांच घंटे से अधिक। तो पांच यहाँ पर है पांच घंटे की लाइन, और इससे आगे यहाँ पर देखिए इस साइड में पांच घंटे की जो लाइन है इससे आगे ऐसे विद्यार्थी है जिन्होंने पांच घंटे से ज्यादा टीवी देखा, तो आठ ये है और छह विद्यार्थी ये, यानी टोटल कितने हो गए चौदह विद्यार्थी। चौदह विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने पांच घंटे से अधिक समय तक टीवी देखा है। तो ये इसके तीन क्वेश्चन थे, उनके आंसर मैंने आपको बता दिए हैं। तो ये हो गया हमारा जो प्रश्नावली नंबर 5.1 है वो कंप्लीट हो चुकी है। नेक्स्ट video में हम प्रश्नावली 5.2 के क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो आशा करता हूं आपको ये सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, और इस चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके बेल आइकन के बटन को जरूर दबाना, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको मिलते रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.